नमस्ते, मैं हूं आपके साथ दिव्यांश शर्मा। Congress की राष्ट्रीय प्रवक्ता radhika khera ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर इसकी घोषणा कर दी। उन्होंने पोस्ट में कहा, वे अत्यंत पीड़ा के साथ पार्टी की प्राथमिक सदस्यता त्याग रही हैं और पद से इस्तीफा दे रही हैं। radhika khera ने लिखा, वे लड़की हैं और लड़ सकती हैं और वही वह कर रही हैं। अपने और देशवासियों की लगातार लड़ती रहेंगी। radhika khera ने Congress
छोड़ के जा रही हूँ आज जो मेरे साथ बदतमीजी हुई है, मैं कभी अपने 40 इयर्स के लाइफ में मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ है। जो मेरी इंसल्ट करी गई, मेरे पे चिल्लाया गया, मैंने उसका वीडियो भी बनाया और मुझे गेट आउट होने को बोला गया जस्ट because मैंने मीडिया वालों से बात करी कि पवन जी का इंटरव्यू होगा, because he does nothing. मैं जब उससे बात करती हूँ वो मेरे पे चिल्लाता है कंटिन्यूसली। मैंने आपको ये पहले भी बताया था, मैं पार्टी से भी इस्तीफा दे रही हूँ, I am leaving the party. Sir ऐसा नहीं है मैं पार्टी छोड़ के जा रही हूँ आज जो मेरे साथ बदतमीजी हुई है, मैं कभी अपने 40 इयर्स के लाइफ में मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ है। जो
अ, श्री अयोध्या धाम रामलला की जन्मभूमि हम सब हिंदुओं के लिए बहुत ही पवित्र स्थली है और मैं वहाँ दर्शन करने से अपने आप को रोक नहीं पाई, लेकिन वहाँ जाने का विरोध इस कदर मुझे सहना पड़ेगा मैंने अपने जीवन में कभी नहीं सोचा था। मेरे साथ छत्तीसगढ़ प्रदेश Congress कार्यालय में अभद्रता हुई, आ, मुझे वहाँ पे धक्का मुक्की करी गई, कमरे में बंद कर दिया गया, लेकिन मेरे साथ न्याय नहीं हुआ। मैं चीख चीख कर गुहार करती रही, छोटे से लेकर सबसे बड़े शीर्ष नेतृत्व तक गुहार करती रही, लेकिन मुझे न्याय नहीं मिला। 25 अप्रैल को मैं रामलला के दर्शन करती आई हूँ। मुझे निरंतर विरोध का आ, सामना करना पड़ रहा है। जी बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आ, अभी सिर्फ न्याय की लड़ाई लड़ रही हूँ और मेरी लड़ाई कायम रहेगी। लड़की हूँ, लड़ रही हूँ और अंत तक न्याय के लिए लड़ती रहूँगी। और मुझे रामलला में पूरा विश्वास है कि जिनके यहाँ मैं दर्शन करके आई हूँ और उसके बाद मेरे साथ जो ऐसी चीज़ हुई है वो ही मेरा साथ देके मुझे न्याय दिलवाएंगे।
radhika khera के इस्तीफे पर Congress और बीजेपी ने प्रतिक्रिया दी। क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
हमारे साथ संचार विभाग के अध्यक्ष सुशील आनंद शुक्ला हैं। radhika khera ने इस्तीफा दे दिया है, उसी पर बातचीत करते हैं। radhika khera ने इस्तीफा दे दिया है,
बेहद दुर्भाग्यजनक है। मैंने उनके साथ लंबे समय तक काम किया है। वो मेरी छोटी बहन थी, हैं और रहेंगी। अ, बहुत सामान्य सी बात थी और पता नहीं क्यों उसको उन्होंने तिल का ताड़ बनाया। हालांकि आज जो उन्होंने ट्वीट किया है उससे साफ हो रहा है कि क्यों ऐसा किया गया था। वो ट्वीट अपनी कहानी खुद कह रहा है।
आप ही पे आरोप लगा रही हैं कि आप ही ने बदतमीजी की जिसके बाद उनको न्याय की जरूरत।
कोई बदतमीजी नहीं, कोई बदतमीजी नहीं किया गया। पांच पांच लोग इस कमरे में, पांच प्रवक्ता थे, सारे गवाह हैं, सारे बता सकते हैं क्या बात हुई थी। कोई बदतमीजी नहीं। मैं फिर बोल रहा हूँ, मेरे संस्कार ऐसे नहीं हैं। मेरी चौबीस साल की बिटिया है, मैं तीन तीन पुत्रियों का पिता हूँ और अभद्रता तो सवाल ही नहीं उठता, मेरे संस्कार ऐसे नहीं, मैं उनका बहुत सम्मान करता हूँ, मेरी छोटी बहन थी और कोई ऐसा बात नहीं।
अच्छा, ये चीज़ बताइए कि कम जांच भी हुई इस मामले में, आप लोगों से भी बातचीत हुई, रिपोर्ट नहीं आई, उससे पहले ये कदम?
माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी को हम लोगों ने अपनी बात रखी थी, प्रत्यक्षदर्शी थे, उन्होंने भी अपनी बात रखी है और राधिका जी ने भी अपनी बात रखी है। उनको पार्टी पे भरोसा करना था, लेकिन आज के उनके पत्र से यह साफ हो रहा है कि वो सारी चीज़ें वो उन्होंने पहले से ही सोच के रखा था।
कैसे साफ हो रहा है?
क्या लिखा आप पढ़ लीजिए, बहुत विद्वान पत्रकार हैं, आप खुद समझ जाएंगे, एनालिसिस कर लीजिए, मुझे कुछ बोलने की आवश्यकता नहीं, मैं कोई आरोप नहीं लगाऊंगा, आरोप लगाना मेरी मेरे मेरी फितरत नहीं है और जो कुछ बात कहनी थी मैं अपने पार्टी नेतृत्व को कह चुका हूँ।
तो ये थे सुशील आनंद शुक्ला जो कह रहे थे कि आ, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और जो पत्र लिखा है उससे बहुत कुछ साफ है। कैमरामैन प्रवीण के साथ रुपेश गुप्ता।
लड़की हूं लड़ सकती हूं, ये नारा कांग्रेस पार्टी में बहुत ज्यादा गूंजा करता था। अफसोस छत्तीसगढ़ में यहाँ पर radhika khera जी पांच दिन तक लड़ती रही, लेकिन उसके सम्मान की रक्षा नहीं हो पाया। उनके सम्मान का जिस प्रकार से चीरहरण छत्तीसगढ़ में हुआ है, ये बहुत दुर्भाग्यजनक घटना है और वास्तव में ये कांग्रेस पार्टी के गुंडा चरित्र को दर्शाता है, कांग्रेस पार्टी के पुरुषवादी चरित्र को दर्शाता है और साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी भूपेश बघेल और सुशील आनंद शुक्ला के सामने कितनी बेबस और लाचार है, इस बात का प्रदर्शन कहीं ना कहीं हो चुका है। वास्तव में ये बहुत ही अपने आप में शर्मनाक घटना है। भारतीय जनता पार्टी इसकी निंदा करती है। प्रदेश की महतारी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को माफ नहीं।
और इस खबर पर विश्लेषण करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं छत्तीसगढ़ से एसोसिएट एडिटर रुपेश गुप्ता। रुपेश, एक तरफ चुनाव प्रचार का शोर जरूर थम गया है, लेकिन radhika khera के मामले में सियासी शोर बढ़ता ही जा रहा है। कांग्रेस कह रही है, सुशील आनंद शुक्ला से अपनी बात वो कह रहे हैं तिल का ताड़ बना दिया, radhika khera ने पोस्ट किया है और कांग्रेस ये भी आरोप लगा रही है उस पोस्ट में संदेश छिपा हुआ है, मकसद क्या था?
देखिए, जाहिर तौर पे कांग्रेस पार्टी खुल के नहीं कुछ कह रही है। कांग्रेस पार्टी के जो प्रवक्ता हैं सुशील आनंद शुक्ला, जिनसे उनका पूरा विवाद हुआ था, वो खुल करके कुछ नहीं कह रहे हैं, लेकिन बार बार ये कह रहे हैं, उस पोस्ट का हवाला दे रहे हैं जिस पोस्ट में radhika khera ने अपना रेजिग्नेशन दिया है। इस पोस्ट में जो पन्ने उन्होंने सार्वजनिक किए हैं, उस पन्ने में साफ तौर से लिखा है कि बहुत पीड़ा के साथ प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे रही हूं और लड़की हूं लड़ सकती हूं, ये वही नारा है जिसको प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश के चुनाव में लेकर के गई थी। अब और वही अब मैं कर रही हूं और निरंतर लड़ती रहूंगी देशवासियों के लिए। और मल्लिकार्जुन खड़गे को जो चिट्ठी लिखी है उन्होंने लिखा है, इस मामले में अभी बातचीत हुई थी इस मामले में, जो कमेटी बनी थी, दीपक बैज जो सप्पल आए हुए थे कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता, उन्होंने बैठा करके दोनों पक्षों से बातचीत की थी और बातचीत के बाद सुलह कराने की कोशिश की थी। लेकिन हमने उस दिन भी कहा था कि सुलह की जो स्थिति है उसको पक्के तौर पे नहीं कहा जा सकता है। ये ज़रूर है कि दोनों एक साथ लंबे समय के बाद दिखे, ये ज़रूर है कि radhika khera Congress दफ्तर आई हैं, लेकिन उसके बावजूद ये नहीं कहा जा सकता कि सुलह हो सकती है, क्योंकि सुलह के लिए दोनों पक्षों को आ, कुछ ना कुछ मानना पड़ेगा, कोई ना कोई बात आ, समझनी पड़ेगी। लेकिन जिस तरह के तेवर हैं, जिस तरह की घटना है, जिस तरह का वीडियो सामने आया है, उससे कहीं ना कहीं लगता है कि radhika khera काफी आहत थी। radhika khera इतनी ज्यादा आहत थी कि उन्होंने प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया दो चार दिन के इंतजार के बाद। लेकिन जो इस मामले में अब radhika khera ने जिस तरह से पोस्ट किया है, वो दिल्ली में फिलहाल जुटेंगी तो बताएंगी कि क्या मामला है। इस मामले में जो जानकारी हमारे पास है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाली है वो। हालांकि इस मामले में जो सुशील आनंद शुक्ला है, जो दूसरे पक्ष हैं, उनका कहना है कि छोटी सी घटना थी जिसको काफी बढ़ा दिया गया और ये उस तरह का विवाद है जैसा पार्टी में होता है, जैसा डेमोक्रेसी में होता है, और उन्होंने कोई बदतमीजी नहीं की थी जिसका आरोप radhika khera के वीडियो में दिख रहा है। तो कुल मिलाकर के दोनों पक्षों की अपनी अपनी दलील है, लेकिन radhika khera Congress के लिए जिस तरह से काम कर रही थी, जिस तरह से लगी हुई थी, जिस तरह से जो जानकारी है वो यही है कि कोऑर्डिनेशन को लेकर के ही सारा कुछ विवाद पैदा हुआ था और उसी को लेकर के ये मामले ने तूल पकड़ लिया और इसी में ये पूरा विवाद सामने आया और पूरा विवाद खड़ा हुआ। लेकिन जो radhika khera हैं, सुशील आनंद शुक्ला हैं, radhika khera के जाने से जाहिर तौर पे Congress पे क्या असर पड़ेगा, क्योंकि जैसा आपने कहा कि दो दिन के बाद इलेक्शन है, सात लोकसभा सीटों पर इलेक्शन है और radhika khera तमाम जगहों पर गई थी, तमाम जगहों पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, Congress के पक्ष में कैंपेन भी किया था। तो ऐसी परिस्थिति में जाहिर तौर पे ये Congress का नुकसान है, लेकिन जो विवाद है उस विवाद से भी Congress का नुकसान हुआ है और उस नुकसान में उसकी भरपाई Congress कैसे करेगी, ये Congress के सामने सबसे बड़ा सवाल है।
ठीक है रुपेश, जानकारी के लिए आपका शुक्रिया। radhika khera के इस्तीफे के अब जो पूरा इशू है अब लगातार तूल पकड़ रहा है और इस पूरे मामले को लेकर Congress की तरफ से रिएक्शन सामने आ रहे हैं। अब radhika खेड़े, khera ने जब से Congress से इस्तीफा दिया है उसके बाद Congress की तरफ से जो प्रतिक्रिया आ रही है, खासकर अगर हम बात करें सुशील आनंद शुक्ला की, तो उनकी तरफ से यह कहा गया कि तिल का ताड़ बना दिया गया। वो ये भी दावा कर रहे हैं कि जिस वक्त का ये पूरा विवाद बताया जा रहा है उस वक्त वहां पर और लोग भी मौजूद थे। गौर करने वाली बात यह है कि Congress लगातार ये कह रही थी कि घर के अंदर की ये बात है, सुलझा ली जाएगी, लेकिन सुलह से कलह तक मामला इतना उलझा कि नौबत यहां तक पहुंच गई कि radhika khera ने आज सोशल मीडिया पर बाकायदा पोस्ट भी कर दिया और अपना इस्तीफा भी दे दिया। इस्तीफे की इस कहानी के पीछे कई चर्चाओं का दौर भी शुरू हो गया है। छत्तीसगढ़ में भले ही चुनाव प्रचार का शोर थम गया है, लेकिन radhika khera के मामले में सियासी शोर अब बढ़ता ही जा रहा है। किसे नुकसान किसे फायदा होगा और यह मुद्दा कहां तक जाकर पहुंचेगा देखना बेहद अहम होगा। लेकिन फिलहाल जो तस्वीर निकलकर सामने आ रही है उसके मद्देनजर कांग्रेस radhika khera के मामले में वजह बता रही है, पक्ष रख रही है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और यह भी आरोप लगा रही है कि radhika khera ने जो आज पोस्ट किया है उसमें संदेश छिपा हुआ है, वो अपने आप में तस्दीक कर रहा है कि इसकी तैयारी तो पहले से की जा रही थी। तो वहीं बीजेपी आरोप लगा रही है कांग्रेस पर कि कांग्रेस पार्टी में महिलाओं का हमारे साथ अपमान होता है। हमारे साथ इस वक्त खुद radhika khera जुड़ गई हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। radhika khera जी, आपके इस्तीफे के बाद कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं, कई तरह की बातें कही जा रही हैं। सबसे पहले मैं आपका पक्ष जानना चाहूंगा, क्योंकि सुशील आनंद शुक्ला जी से जब जी मीडिया ने बातचीत की तो उनका ये दावा है, आरोप है कि तिल का ताड़ बना दिया गया। जिस वक्त पूरा विवाद हुआ उस वक्त वहां पर और लोग भी मौजूद थे। आपका पक्ष?
अ, नमस्कार, मैं जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मेरी लड़ाई में साथ दिया और लोगों तक असलियत पहुंचाने का काम किया। देखिए, अ, जो आरोपी हैं उन्होंने जिस तरीके से मेरे साथ अभद्रता करी और उनके रवैया और उनका मिजाज पूरा प्रदेश बहुत अच्छे से वाकिफ है। आप किसी भी महिला पत्रकार से पूछ लीजिए, वो आपको बता देंगे। मैं लगातार पिछले तीन महीने से उनकी शिकायत करती आई हूँ, अ, शीर्ष नेतृत्व से लेकर स्थानीय नेतृत्व को भी, और किस तरीके से उनकी अभद्रता धीरे-धीरे करके बढ़ती गई और हद के पार हो गई। और जिस तरीके से जो वो अब झूठ बोलने का काम कर रहे हैं, उनको अगर इतनी बड़ी घटना झूठ लगती है और छोटी लगती है तो ये उनकी मानसिक स्थिति का, अ, बात बताती है। एक महिला पर चिल्लाना, अभद्रता करना, गाली गलौज करना और उसके बाद अंदर से दरवाजा बंद कर लेना तीन आदमियों का, अगर ये छोटी बात है तो मैं नहीं समझती इससे, अ, ज्यादा भयानक मेंटल स्थिति किसी की कोई हो सकती है। और, अ, मैंने बहुत न्याय की गुहार करी अपने शीर्ष नेतृत्व से, लेकिन मेरी सिर्फ एक गलती की वजह से मुझे न्याय नहीं मिल रहा। और वो ये एक गलती है कि मैं छत्तीसगढ़ आने से पहले रामलला के दर्शन करने अयोध्या चली गई थी और उस बात के लिए मुझे बहुत फटकार भी पड़ी थी कि क्यों मैंने उसे सोशल मीडिया पे डाला, क्यों मैं रामलला के दर्शन करने गई। पर मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि रामलला के दर्शन करने की इतनी बड़ी सजा मेरी पार्टी मुझे देगी कि जब मैं न्याय मांगूंगी तो मुझे न्याय नहीं दिया जाएगा।
जी राधिका जी, मेरा आपसे अगला सवाल यह है कि अभी हाल ही में बाकायदा अंदर बंद कमरे में मीटिंग भी हुई थी, दीपक बैज जी उस मीटिंग में मौजूद थे। जब आप बाहर निकलकर आई थी तो आपने कहा था कि मैं मीडिया के सामने अपनी बात रखूंगी, मुझे न्याय मिले, इस बात की मुझे उम्मीद है। अचानक से 24 घंटे में ऐसा क्या हुआ कि आपकी न्याय मिलने की उम्मीदों को पूरी तरह से कह लीजिए कोई रास्ता नहीं मिला, कोई दिशा नहीं मिली, या फिर इसके पीछे कुछ और बात है?
देखिए, मैंने छह दिन इंतजार किया, आज तक उस आदमी को एक भी नोटिस नहीं जारी किया गया। मैं मीडिया से बिल्कुल बात नहीं करी, आप भी जानते हैं। मैंने हर नियम का पालन किया, हालांकि मुझे डरा धमका के बोला गया था कि मीडिया से बात मत करो, आप कोई बाइट मत दो, लेकिन वो आदमी लगातार मंच पे बैठ रहा था, लगातार मीडिया के आगे था और लगातार मेरे ऊपर उल्टे आरोप लगा रहा था। और उसको ये शह किसने मिली थी? सब जानते हैं कि दुशील को शह कक्का ने दी थी और दुशील को बचाने वाले कक्का ही है। और किस तरीके से आप बात करते हैं महिला सम्मान की, और आप जब बेटी आपकी न्याय मांग रही है तो आप दुशील का साथ दे रहे हैं। और पूरे प्रदेश ऑफिस में देखा गया था किस तरीके से मैं भागती चिल्लाती बाहर आई थी, अपने आप को बचाती हुई इन दोषियों से, लेकिन किसी ने मेरा साथ नहीं दिया। किसी के अंदर एक रीढ़ की हड्डी नहीं थी कि वो मेरा साथ दे और न्याय की बात करे। किसी ने एक शब्द मुझे सहानुभूति का नहीं बोला।
राधिका जी, आप तो हम्म हम्म
मैं बीमार हो गई, मुझे अस्पताल जाना पड़ा, लेकिन एक इंसान ने, एक व्यक्ति ने कांग्रेस पार्टी के प्रदेश छत्तीसगढ़ से लेकर शीर्ष नेता तक किसी ने नहीं बात करी।
हम्म नहीं, इसी से जुड़ा इसी से जुड़ा मेरा एक सवाल है इसी से जुड़ा मेरा सवाल है कि अब तो आपने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन इससे पहले बतौर राष्ट्रीय प्रवक्ता आपने दिल्ली हाईकमान तक अपनी बात पहुंचाई होगी, जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकारी दी होगी, वहां से क्या संदेश मिला आपको?
वहां से संदेश मिला चुप रहो, वहां से संदेश मिला कि न्याय नहीं मिलेगा, वहां से संदेश मिला कि सुशील आनंद शुक्ला बार बार उस पे बैठे रहे मंच पर, वहां से संदेश मिला और छत्तीसगढ़ से भी संदेश मिला कि छत्तीसगढ़ छोड़ दो, ये संदेश था। और संदेश इसलिए मिला क्योंकि मैं राम भक्त हूं और मैं रामलला के दर्शन करके आई।
हम्म राधिका जी, अब आप ये कह रहे हैं कि रामलला आपको न्याय दिलाएंगे। सुशील आनंद शुक्ला ये कह रहे हैं कि आपने जो पोस्ट किया है अपने इस्तीफा देते हुए, उसमें संदेश छिपा हुआ नजर आ रहा है कि मकसद क्या है radhika khera का, और ये जो पूरा विवाद बखेड़ा खड़ा हुआ है इसकी तैयारी पहले से थी।
पहले सुशील आनंद शुक्ला, पहले सुशील आनंद, पहले सुशील आनंद शुक्ला पूरे देश के सामने ये बताएं कि जब तीन आदमी एक महिला को कमरे में बंद करते हैं तो उसका क्या संदेश है। जय श्री राम। मेरे को जाना है, मैं आपसे माफी चाहूंगी।
ठीक है, तो radhika khera ने Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh से एक्सक्लूसिव बातचीत की, उन्होंने अपना पक्ष रखा, इस्तीफे के पीछे की वजह बताई। उनका यह भी दावा है कि वो लगातार न्याय की गुहार लगा रही थी, लेकिन उन्हें संदेश दिल्ली से लेकर छत्तीसगढ़ में यही दिया जा रहा था, चुप रहो, चुनाव है, कुछ मत बोलो, और इसीलिए आज उन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया। अब देखना बेहद अहम होगा कि radhika khera का अगला सियासी कदम क्या होगा। radhika khera यह भी कह रही हैं अपने पोस्ट में, लड़की हूं लड़ सकती हूं और वही कर रही हूं। radhika khera का यह भी कहना है कि अब रामलला उन्हें न्याय दिलाएंगे। सुशील आनंद शुक्ला से भी जी मीडिया ने कुछ देर पहले बातचीत की थी, तो उनका यह दावा था और आरोप था कि पूरे मामले को तिल का ताड़ बना दिया गया और जिस वक्त का यह पूरा विवाद बताया जा रहा है उस वक्त वहां पर कांग्रेस के और भी प्रवक्ता बैठे हुए थे।
गौर करने वाली बात यह भी है कि दीपक बैज के साथ बाकायदा मीटिंग भी हुई थी और उस मीटिंग के बाद भी radhika khera ने जो रिएक्शन दिया था उससे कहीं ना कहीं यह इशारा मिल रहा था कि कुछ हो सकता है और वो हो गया। radhika khera ने Congress से इस्तीफा दे दिया है।